आप सबका स्वागत है आज हम बनाएंगे कोटमीर वड़ी आए देखते हैं किस तरीके से बनाया जाता है यह मैंने एक गड़ी कोटमीर को बारिक काटकर दोकर छन्नी में डालकर आदा घंटे के लिए लग दी थी इसमें मैं डालूंगी आदा किलो बेसल एक चमच शक्कर, एक चमच गरम मसाला पाउडर, दो चमच मिर्ची पाउडर, दो चमच धन्या पाउडर, एक चमच हल्दी पाउडर, नमक स्वाथ की हिसाब से, थोड़ा सा इमली का पानी अभी सारी चीज़ों को हम मिक्स करें हैं यह अच्छे से मिक्स हो चुका है, अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी दाल कर आटे की जैसे गुन हुई देखें यह आटे की तरह गुनकर हो चुका है, अभी मैं थोड़ा सा हाथ में तेल डालूँगी और दोनों हाथों को तेल लगा लूँगी, अभी हम इसको शेप देवेंगे इसे गुलवल करकर हमें इस तरीके से इसे लंबा करना है देखें वड़ी को शेप देखर मुचुका है, अभी मैं इस तरीके से चन्नी लूँगी और इसमें थोड़ा सा तेल डालूँगी तेल डालूँकर इसको अच्छे से पैला लूँगी अभी बनाई वड़ी को मैं इसमें रख दूँगी इसी तरह हम दूसरी वड़ी को भी शेप देगे फिर से हमें हातों में तेल लगा कर इसमें वड़ी को शेप देना है गैस्त्र मैंने देखिए एक डेक्चे मैं पाने दल कर गरम होने के लिए रख दी हूँ अभी इसके उपर मैं छन्नी को रखूंगी और इसे ढकन लगा कर दस मिनिट तक के भाब में पकाएंगे दस मिनिट हो चुके अब हम इसको चेक करेंगी अभी हम पीच में इसके चाकू चुबा कर देखेंगे देखें चाकू में बिल्कुल आटा नहीं लगा है यानि कि ये पक चुका है अभी गैस्त्र को बन करके हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे देखें आलोडी ठंडी हो चुकी है अब हम इसको कट करेंगे हमें इस तरीके से पतला पतला कट करना है देखें मैंने सारे वड़ी को कट करके ले ली हूँ अब हम इसे फ्राई करेंगे पढ़ाई में मैंने तेल डालकर गरम होने के लिए रख दी थी तेल हमारा गरम हो चुका है अब हम इसे फ्राई करेंगे अब हम इसे चारो तरफ से गोल्डन फ्राई करेंगे तो फिर वड़ी को डीप प्राई करने से वड़ी बहुत ही कुर्पुरी है और बहुत ही अच्छी बनती है हमें इसे चम्मस से चलाते रहना ताके यह चारो तरफ से लाल हो जाए वड़ी देखें चारो तरफ से लाल हो चुकी है अब हम इसे निकाल लेंगे इसी तरह हम सारे वड़ी को तलेंगे माशाल्ला कोतमिर वड़ी बनकर तयार हो चुगी है आप इसको बिना चटनी के ऐसे ही खा सकते हैं इसमें तीनो फ्लेवर है खटा मीठा तीखा और ये खाने में बहुत ही अच्छी लगती है बहुत ही टेश्टी होती है वीडियो पसंद आए तो शेर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में जरूर बताना कोतमिर वड़ी कैसे बनी अल्ला हाफीज